नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। कल बारहवीं बोर्ड की परीक्षा में शामिल होंगे इतने परीक्षार्थी। बिहार एसटीटी परीक्षा के लिए आज तीसरा डमी admit card हुआ जारी। 10 फरवरी से 1 मार्च तक चलेगा बिहार विधानमंडल का बजट सत्र। मनोज वाजपेयी की चर्चित web show the family man season three इस समय तक हो सकती है रिलीज। मिले इनाम राशि से अपने पिता को कार गिफ्ट करेंगे रिंकू सिंह। इसके साथ ही बढ़ते शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। कल बारहवीं बोर्ड की परीक्षा में शामिल होंगे इतने परीक्षार्थी। कल से बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट परीक्षा शुरू है। प्रदेश में इस परीक्षा के लिए कुल 1523 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। बात करें राजधानी पटना की तो यहाँ कुल अठहत्तर केंद्र बनाए गए हैं। मिली जानकारी के अनुसार इस बार बारहवीं बोर्ड की परीक्षा देने वाले परीक्षार्थियों की कुल संख्या तेरह लाख चार हजार तीन सौ बावन है। परीक्षा को लेकर समीक्षा बैठक भी देखने को मिली। साथ ही बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए कई जरूरी गाइडलाइंस भी जारी किए जा चुके हैं, जिसे फॉलो करना बहुत ही जरूरी है। समीक्षा बैठक के दौरान सभी जिला प्रशासन और सभी केंद्राधीक्षक को भी निर्देश दिया गया है कि वे ये सुनिश्चित करें कि परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पहले तक सभी परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र पर पहुंच गए हों। यदि बच्चे परीक्षा से आधे घंटे पहले हॉल में नहीं पहुंचते हैं तो उन्हें परीक्षा केंद्र के अंदर प्रवेश नहीं दिया जाएगा। सक्षमता परीक्षा के खिलाफ Patna High Court में याचिका हुई दायर। बिहार सरकार ने नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण करना अनिवार्य किया है, लेकिन परीक्षा को लेकर जो नियम और शर्तें हैं उसका शिक्षक अभ्यर्थी विरोध कर रहे हैं। साथ ही वे ऑनलाइन परीक्षा के भी खिलाफ हैं। अब इसी वजह से सक्षमता परीक्षा के खिलाफ Patna High Court में विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 को चैलेंज करते हुए याचिका दायर की गई है। इस याचिका को बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ मूल के प्रदेश अध्यक्ष प्रमोद कुमार यादव ने दायर किया है। उन्होंने बताया कि ये केस फाइल पांच प्रमुख बिंदुओं पर किया गया है। इनमें सबसे पहली चीज है ऐच्छिक ट्रांसफर का लाभ मिले, सेवा निरंतरता के साथ ही प्रोन्नति एमएसीपी का लाभ भी मिले। विशिष्ट शिक्षक परीक्षा स्वैच्छिक हो, यदि कोई परीक्षा नहीं देना चाहता है या परीक्षा में फेल भी होता है तो वे अपने पद पर बना रहे। इसके अलावा यह परीक्षा ऑफलाइन तरीके से भी ली जाए। साथ ही यह परीक्षा विद्यालय आधारित पाठ्यक्रम पर होने चाहिए, न कि बीपीएससी आधारित पाठ्यक्रम पर। बिहार एसटीटी परीक्षा के लिए आज तीसरा डमी admit card हुआ जारी। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 का तीसरा डमी admit card आज जारी हो चुका है। तो जो भी उम्मीदवार बिहार एसटीटी 2024 में शामिल होने वाले वे इस डमी admit card को डाउनलोड कर सकते हैं। इसे डाउनलोड करने के लिए आपको बिहार बोर्ड की आधिकारिक website B S C B S T T दो हज़ार चौबीस डॉट कॉम पर जाना होगा। आपको बता दें कि admit card वेबसाइट पर 2 फरवरी 2024 तक ही उपलब्ध रहने वाले हैं। वहीं बीएसईबी ने अपने एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि त्रुटि सुधारने का यह आखिरी मौका है। इसके बाद किसी भी त्रुटि के सुधार के लिए कोई भी दावा मान्य नहीं होगा।
10 फरवरी से 1 मार्च तक चलेगा बिहार विधानमंडल का बजट सत्र। इस साल का बजट सत्र बिहार में नई सरकार बनने की वजह से थोड़ा बहुत प्रभावित देखने को मिला है। विधानमंडल का बजट सत्र जिस तिथि को होना था, अब ये सत्र उस घोषित तिथि के पाँच दिनों बाद ही शुरू हो पाएगा। ऐसे में अब बजट सत्र की तिथि 10 फरवरी से लेकर 1 मार्च तक ही है। बजट सत्र शुरू होने के दिन यानी 10 फरवरी को राज्यपाल द्वारा दोनों सदनों को संबोधित किया जाएगा। राज्यपाल का यह संबोधन 10 फरवरी को साढ़े ग्यारह बजे होगा। मेरी जानकारी के अनुसार सदन में पहले दिन ही आर्थिक सर्वेक्षण की रिपोर्ट का को भी पेश किया जाना है। इसके बाद 12 फरवरी को विधानसभा में बिहार सरकार का बजट पेश किया जाएगा। आपको बता दें कि मंत्रियों के बीच विभागों का विभाजन नहीं हुआ है। इस वजह से अभी तक यह भी साफ नहीं हो पाया है कि इस साल का बजट कौन पेश करने वाला है। खेलो इंडिया टूर्नामेंट में बिहार के शुभम ने जीता गोल्ड। बिहार में आरा के रहने वाले शुभम ने तमिलनाडु में आयोजित खेलो इंडिया टूर्नामेंट में गोल्ड मेडल जीता है। यह गोल्ड उन्होंने आर यह गोल्ड उन्होंने आर्चरी यानी तीरंदाजी में हासिल किए हैं। शुभम ने पहले स्थान पर अपनी यह जगह हरियाणा, महाराष्ट्र और राजस्थान को हराकर बनाया है। शुभम के सफलता ने पूरे बिहार को राष्ट्रीय स्तर पर गौरवान्वित किया है। शुभम के कोच रहे नीरज सिंह ने बताया कि शुभम को यह सफलता उनकी कड़ी मेहनत के कारण मिली है। वहीं इस टूर्नामेंट में सफलता हासिल करने के बाद शुभम ने बताया कि यह सपना साकार होने जैसा टूर्नामेंट रहा है। कई महीने से कड़ी मेहनत करने के बाद तमिलनाडु के चेन्नई में सफलता मिली है। कई राज्यों के खिलाड़ियों को मैंने मात दिया है। आगे शुभम ने सफलता का श्रेय अपने कोच को दिया। अब आगे वे इंटरनेशनल मेडल जीतने की तैयारी कर रहे हैं। मनोज वाजपेयी की चर्चित web show the family man season three इस समय तक हो सकती है release. The family man OTT platform पर सबसे लोकप्रिय भारतीय वेब सीरीज में से एक है। इस वेब शो की तरफ कई दर्शक काफी आकर्षित हो रहे हैं। इससे पहले के दो सीजन को खूब सराहना भी मिली थी। अब इस शो का तीसरा सीजन भी आने वाला है। इस शो के प्रमुख अभिनेता मनोज वाजपेयी हैं, जिन्होंने अपने एक्टिंग के अंदाज से कई दर्शकों का दिल जीत लिया है। अब इस शो के तीसरे सीजन के बारे में मनोज वाजपेयी ने बातचीत की। जब उनसे सीजन थ्री के आने की संभावना पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि शायद शूटिंग इस साल के अंत में कर सकते हैं। आगे उन्होंने अनुमान लगाते हुए बताया कि अगर पैसे बचने के बाद सब सही हो गया तो शायद कर ही लेंगे। आपको बता दें कि इस तीसरे सीजन को लेकर संभावना जताई जा रही है कि यह अगले साल तक आ सकता है। Patna High Court में एसएसपी राजीव मिश्रा पर इस मामले में लगा आर्थिक दंड। एसएसपी राजीव मिश्रा पर एक हजार रुपए का दंड Patna High Court द्वारा लगाया गया है, क्योंकि पुलिस ने एक महिला के संदिग्ध मृत्यु के मामले में कोई ठोस कार्रवाई नहीं की थी। Patna High Court विधिक सेवा प्राधिकार में इस आर्थिक दंड की धनराशि को जमा करवाने के निर्देश अदालत द्वारा दिए गए हैं। आपको बता दें कि इस मामले में एक पीड़ित व्यक्ति ने 2 फरवरी 2022 को ही एक मामला दर्ज करवाया था। इस मामले को लेकर उसने बताया था कि उसकी पत्नी खुशी बीते एक रात से लापता है। इस मामले को लेकर लड़की के पिता को भी शक था और इसी के शक के आधार पर उन्होंने दहेज मामले को लेकर एक और रिपोर्ट दर्ज करवाई थी। लेकिन इस मामले में पुलिस ने ना ही कोई ठोस जांच की और ना ही किसी तरह की कोई ठोस कार्रवाई की खबर सामने आई, जिसके बाद पिता मिथिलेश सिंह द्वारा Patna High Court में एक आपराधिक रीट याचिका दायर की गई थी, जहां पिता ने अपने विवाहित पुत्री की बरामदगी की मांग की थी, जिसके बाद अदालत ने एसएसपी से जवाब मांगा था और अब एसएसपी पर आर्थिक दंड लगाया गया है।
पटना एटीएम से दो लाख का हुआ फ्रॉड, कहीं आप भी तो नहीं कर रही ये गलती। जिस एटीएम बूथ पर गार्ड तैनात नहीं है, वहां पर कई अपराधियों का सक्रिय गिरोह देखने को मिल रहा। अभी हाल में एटीएम मशीन से कार्ड फंसाकर एक दशमलव नौ दो लाख रुपए पटना के बुद्धा कॉलोनी और राजीव नगर के एटीएम बूथ से इन अपराधियों का गिरोह उड़ा ले गए हैं। पटना में इस तरह के मामले और भी कई जगह देखने को मिले। ये मामला केवल पटना ही नहीं, और भी कई जगहों का हो सकता है। ऐसे में आपको सतर्क रहने की जरूरत है, इसलिए ऐसे एटीएम बूथ पर जाने से बचे जहां गार्ड ना हो। यदि किसी स्थिति में एटीएम से पैसे निकालते वक्त कार्ड जाम हो जाए तो परेशान होकर इधर उधर ना जाए। ऐसा करने की बजाय आप उसी वक्त अपने उस एटीएम कार्ड को ब्लॉक करवा दें। ऐसे में आप इस तरह के ठगी के मामले से बच सकते हैं। केंद्र ने भागलपुर के Pirpainti में 2000 मेगावाट थर्मल पावर प्लांट लगाने की दी सहमति। भागलपुर के Pirpainti में उन्नत तकनीक पर आधारित 2000 मेगावाट की क्षमता वाला थर्मल पावर प्लांट लगाया जाने वाला है। आपको बता दें कि राज्य सरकार ने Pirpainti में फिर से थर्मल पावर प्लांट बनाने का प्रस्ताव केंद्र को भेजा था। अब केंद्र द्वारा इस प्रस्ताव पर सहमति दी जा चुकी है, जहां पर यह प्लांट स्थापित होने वाला है। उसी से थोड़ी ही दूरी पर बंगाल में कई कोयला खदान भी है। कोयला खदान के नजदीक होने पर थर्मल पावर को भी चलाने में आसानी होगी। आपको बता दें कि 660 मेगावाट की दो दो यूनिट बनाए जाने की योजना भागलपुर के Pirpainti के अलावे बक्सर के चौसा लखीसराय के कजरा में भी बिहार सरकार द्वारा बनाई गई थी, लेकिन कुछ तकनीकी कारणों की वजह से यह योजना केवल कजरा और Pirpainti में ही की जा सकी। कजरा में 150 मेगावाट सोलर बिजली पर काम हो, शुरू हो चुका है, तो वहीं Pirpainti में थर्मल बिजली घर का निर्माण करवाया जाना है। बिहार पुलिस सेवा में तिहत्तर अधिकारियों का हुआ तबादला। बिहार में अभी बीते कुछ दिनों पहले ही कई आईएएस, आईपीएस और राजस्व अधिकारियों का तबादला देखने को मिला था। अब इसी कड़ी में तिहत्तर अधिकारियों का तबादला बिहार पुलिस सेवा में भी किया गया है। इस संबंध में गृह विभाग द्वारा अधिसूचना भी जारी की गई है, जहां पता चला है कि इस तबादले में एएसपी, डीएसपी से लेकर एसडीपीओ स्तर के अधिकारी का नाम भी शामिल है। इस अधिसूचना के मुताबिक चौदह जिलों में नए साइबर क्राइम डीएसपी तैनात किए गए हैं, तो वहीं दस जिलों में ट्रैफिक डीएसपी तैनात किए गए हैं। इन अधिकारियों के अलावा एसटीएफ में छह और ईओयू में दो तैनाती अधिकारियों की हुई है। साथ ही अन्य कई पुलिस अनुमंडलों में नए डीएसपी और एसडीपीओ की पोस्टिंग की गई है। नए डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा को मिली जेड प्लस सुरक्षा। बिहार में एनडीए की सरकार बनने के बाद बीजेपी के दो नए डिप्टी सीएम बनाए गए हैं, जिनमें सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा का नाम शामिल है। अब इन्हें उप मुख्यमंत्री का पद मिलते ही इन्हें जेड प्लस श्रेणी की सुरक्षा भी मुहैया करवाई गई है। इस जेड प्लस श्रेणी की सुरक्षा के साथ ही एक दर्जन से भी अधिक कमांडो चौबीसों घंटे उनके साथ रहने वाले हैं। साथ ही हमेशा इनके घर पर भी एक दर्जन गार्ड को तैनात रखा जाएगा। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक इस बात की जानकारी आईजी सुरक्षा विनय कुमार की तरफ से दी गई है। मालूम हो कि इससे पहले महागठबंधन की सरकार में जब तेजस्वी यादव डिप्टी सीएम बने थे, तब उन्हें भी यह सुरक्षा मुहैया करवाई गई थी। सीएम नीतीश को भी यह सुरक्षा मिली हुई है। इस सुरक्षा के तहत जो कमांडो इसकी सुरक्षा में तैनात होते हैं, वे आधुनिक हथियार से लैस होते हैं, ताकि आने वाले किसी भी तरह की चुनौती से निपटने के लिए वे तैयार रह सकें।
अब राज्य में एससी एसटी एक्ट की होगी मासिक समीक्षा। बिहार सरकार ने एससी एसटी एक्ट को लेकर एक बार फिर से बड़ा फैसला लिया है। दरअसल राज्य में इस एक्ट के तहत हर महीने कितने लोगों को सजा दी जा रही और कितने लोगों ने इस मामले में शिकायत दर्ज की है, इसकी जानकारी राज्य सरकार को देनी जरूरी होगी। इसकी जानकारी देने के लिए एक पोर्टल और व्हाट्सएप ग्रुप भी अभियोजन निदेशालय द्वारा तैयार किए गए हैं। उसके बाद अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति एक्ट के तहत कितने कांडों का निष्पादन किया गया है, उसके बाद इन कांडों के निष्पादन के तहत कितने लोगों को सजा दिलाई गई है, इसकी मासिक समीक्षा की जाएगी। इसका रिपोर्ट तैयार होगा। इसे लेकर सभी जिलों के डीएम को भी अभियोजन निदेशालय द्वारा निर्देश दिया गया है। लालू और राबड़ी देवी के शासनकाल पर सीएम नीतीश ने कसा तंज। बिहार में महागठबंधन की सरकार टूटने के बाद अब नीतीश कुमार का राजद को लेकर बयान सामने आया है। उन्होंने महागठबंधन की सरकार में हुए कार्यों को लेकर कहा कि काम हम लोग कर रहे थे और क्रेडिट राजद के लोग ले रहे थे। सीएम नीतीश ने बताया कि रोजगार की बात पहले से भी हो रही थी, हम चाहते थे कि काम सही तरीके से हो, लेकिन इसका क्रेडिट अकेले राजद ले रही थी। आगे उन्होंने एनडीए से हाथ मिलाने को लेकर कहा कि अब वे अच्छी जगह पर आ गए हैं और अब मिलकर काम करेंगे। आगे उन्होंने बताया कि हम सभी बिहार के विकास कार्य में लगे हुए हैं। बिहार में रोजगार को लेकर उन्होंने कहा कि हमने कितनी बहाली करवाई है और कितने लोगों को रोजगार दिया है, यह किसी से छिपा नहीं है। वहीं लालू यादव और राबड़ी देवी के मुख्यमंत्री काल को लेकर भी उन्होंने निशाना साधा। उन्होंने कहा कि 2005 से पहले बिहार में कैसी पढ़ाई होती थी, यह कोई भूला नहीं है। जब इन लोगों का शासन था तब कोई भी घर से शाम पांच बजे के बाद निकलने से परहेज करता था। वित्त मंत्रालय के इस ऐलान के बाद अब सस्ते होंगे मोबाइल फोन। कल वित्त मंत्री द्वारा अंतरिम बजट पेश किया जाने वाला है, लेकिन उससे पहले ही वित्त मंत्रालय की तरफ से एक बड़ी घोषणा की गई है। इस घोषणा के मुताबिक मोबाइल फोन के उत्पादन में इस्तेमाल होने वाले जो प्रमुख कंपोनेंट होते हैं, उनके आयात शुल्क में भारत सरकार द्वारा कटौती की गई है। पहले ये आयात शुल्क पंद्रह फीसदी लगते थे, लेकिन अब यह इसे घटाकर दस फीसदी कर दिया गया है। किसी भी मोबाइल फोन उत्पादन में जो प्रमुख कंपोनेंट होते हैं, उनमें बैटरी कवर, मुख्य लेंस, बैक कवर और प्लास्टिक व मेटल से बनी अन्य कई भी चीजें शामिल हैं। आयात शुल्क घटने के बाद मोबाइल फोन उद्योग पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, जिससे मोबाइल फोन भी सस्ते होंगे। मिले इनाम राशि से अपने पिता को कार गिफ्ट करेंगे रिंकू सिंह। एशियन गेम में भारतीय टीम के स्टार रिंकू सिंह ने शानदार प्रदर्शन से सभी का दिल जीत लिया है। अब इस शानदार प्रदर्शन के बाद रिंकू सिंह को इनाम में तीन करोड़ रुपए मिलने वाले हैं। इस इनाम को लेकर उन्होंने कहा है कि वे इन पैसों से अपने पिता के लिए कार खरीदने वाले हैं। आपको बता दें कि भारतीय टीम ने साल 2023 में चीन के हांगझाऊ में एशियन गेम्स के दौरान गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। उस वक्त भारतीय टीम के कप्तानी ऋतुराज गायकवाड़ कर रहे थे। इस भारतीय टीम में रिंकू सिंह ने भी अपनी अहम भूमिका निभाई थी, जहां उन्हें इनाम के तौर पर मेडल और तीन करोड़ रुपए का इनाम दिया गया था। इन इनाम को रिंकू सिंह अपने पिता के नाम करना चाहते हैं, क्योंकि अपनी सफलता के पीछे उनके पिता का उन्होंने सबसे बड़ा योगदान बताया है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रंजित मिश्रा, कृतिका राज, आर के राणा, उमेश ऋषिदेव, चंदन कुमार, लक्ष्मी मेहता, नंद प्रभाकर, अमन कुमार, मोहम्मद जाकिर हुसैन, छोटू राजा, सुभाष प्रसाद, कुमार कौशल सिंह, वेद प्रकाश सिंह, नौसाद रजा, गोनर शर्मा, सादुल्ला पालवी, रविशंकर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार एनडीए की सरकार बनने से बिहार को फायदा होगा या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।